सर आज कराए के क्वेश्चन भी टेस्ट में आएँगे कल?
बिल्कुल आएँगे, आज तक का सब कुछ आएगा। अच्छा कल हमारा टेस्ट होगा करंट इलेक्ट्रिसिटी का, मतलब आज के क्वेश्चंस आएँगे नहीं आएँगे मैं बोल नहीं सकता, इस टाइप के क्वेश्चंस आएँगे सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन। संडे को भी टेस्ट रखना है क्या? Two resistances R1 and R2 provides series to parallel equivalent as n by 1. क्या दिया? N by 1. ये कौन दे रहा है? दो रेजिस्टर। कब दे रहे हैं ये रेशो? जब उनको सीरीज और पैरेलल में कनेक्ट किया गया। रेशो है मतलब डिवाइड आ जाएगा। ऊपर कौन आएगा? जो पहले आया। कौन आया पहले? सीरीज इक्विवेलेंट। और नीचे कौन आएगा? पैरेलल इक्विवेलेंट, है ना। कौन से कौन से रेजिस्टर का? R1 और R2 का सीरीज इक्विवेलेंट, और नीचे कौन आएगा? R1 और R2 का पैरेलल इक्विवेलेंट। ये क्वेश्चन में दिया है। सबसे पहले हमको ये समझना है कि क्वेश्चन में दिया हुआ क्या है। हम पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Two resistances R1 R2 provide series to parallel equivalent as n by one. तो हमने लिख लिया n by 1। ये क्या है? ये क्या है? सीरीज टू पैरेलल इक्विवेलेंट। ये रेशो है इसलिए डिवाइड कर लिया। किसका? दो रेशो ऊपर कुछ तो भी आना चाहिए, नीचे कुछ तो भी आना चाहिए। तो क्वेश्चन में जो टर्म पहले आएगा वो होगा न्यूमरेटर में, मतलब आ गया सीरीज ऊपर, सीरीज टू पैरेलल, लेकिन क्या series equivalent to parallel equivalent. किसका? दो रेजिस्टर्स हैं, कौन से कौन से? R1 और R2 divided by R1 और R2 का पैरेलल इक्विवेलेंट। क्वेश्चन में ये दिया है, क्या इतना समझा सबको? ये समझ आ गया क्वेश्चन में क्या दिया? हम इसको लेके आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए कि दो रेजिस्टर है, अगर वो दोनों सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर लगे हैं तो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा? R1 R2 series में है तो इक्विवेलेंट कितना होगा बताओ? R1 प्लस R2। और दो रेजिस्टर है पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हैं तो इक्विवेलेंट कितना होगा? R1 R2 divided by R1 plus R2 is equal to how much? N by 1। अच्छा, ये R1 प्लस R2 डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर है, ही जाएगा ऊपर, मतलब कितना हो गया? R1 प्लस R2 का whole square divided by R1 R2 is equal to N by 1। अच्छा, ऑप्शन में सारे R1 बाय R2 का रेशो है।
यहाँ ये स्क्वायर ना थोड़ा सा अब रेशो लेना है मतलब R1 को किसी से डिवाइड करना पड़ेगा, बराबर है। अब ये स्क्वायर आने की वजह से हम डिवाइड कर पा रहे क्या? पहले हमको ब्रैकेट खोलना पड़ेगा, इसलिए हम क्वेश्चन को आसान करने के लिए क्या करेंगे, पूरा स्क्वायर रूट ले लेंगे। क्यों ले रहे हैं स्क्वायर रूट? क्योंकि यहाँ का स्क्वायर कैंसिल होना चाहिए। अगर मैं पूरा स्क्वायर रूट ले लूं तो क्या मिल जाएगा बताओ? R1 plus R two का स्क्वायर का स्क्वायर रूट, मतलब स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएंगे, डिवाइड में क्या आएगा? अंडर रूट, बताइए R1 R2 is equal to N का हो जाएगा अंडर रूट एन और वन का हो जाएगा वन, उस पर तो कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान दीजिए, खूब ध्यान दीजिए, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा। यहां से मैं यहां लिख रहा हूं, आ, नहीं इसको यहीं लिखता हूं। ओके, ये R1 जो है ना, R1 को क्या मैं अंडर रूट R1 लिख सकता हूं? नहीं लिख सकते, कैसे लिख सकते हैं? Multiply by under root R one, क्या ऐसा लिख सकता हूं? इससे आसान, क्या R1 को मैं अंडर रूट R1 का स्क्वायर क्या ऐसे लिख सकता हूं? ये जो R1 आपको दिख रहा है, ये R1 को क्या मैं अंडर रूट R1 का स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूं? अबे लिख सकता क्या? और उसके बाद क्या है, प्लस ये कौन है, R2। क्या R2 को मैं अंडर रूट R2 का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूं? लिख सकते हैं ऐसा। डिवाइडेड बाय ये under root R one R two है, क्या इसको मैं under root R one into under root R two क्या ऐसे लिख सकता हूं? क्या यहां तक सब सही है? ऐसे लिख सकते हैं ना? अच्छा, आ, थोड़ा गड़बड़ हो गई। अच्छा, यहां से मैं यहां लिखता हूं, ये अंडर रूट आर वन का स्क्वायर जैसा का वैसा। अब ये जो डिनोमिनेटर वाला टर्म है, क्या उसको मैं बांट के दे दूं तो क्या हो जाएगा? Under root R one square divided by, बताइए, under root R one into under root R two plus under root R two square divided by, बताइए, under root R one into under root R two is equal to under root N by one. क्या इतना सही है? अच्छा, ये अंडर रूट आर वन का स्क्वायर मतलब ये दो अंडर रूट आर वन है ना, ये एक और ये एक कैंसिल हो जाएगा, ये एक और ये एक कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ क्या बचा? सिर्फ under root R one divided by under root R two is sorry plus under root R two divided by under root R one is equal to under root N. ये दोनों का स्क्वायर रूट है, क्या मैं इसको कॉमन स्क्वायर रूट ले लूं? तो क्या बन गया? R one by R two plus under root R two by R one is equal to under root N. Under root बोले तो क्या पावर कितना? वन बाई टू, मतलब R one by R two का power one by two plus R two by R one का power one by two is equal to N का पावर वन बाई टू। है क्या ऑप्शन?
Option D, yes, option D should be correct. क्या ये क्वेश्चन समझा? हमने पहला काम क्वेश्चन को समझने का किया। क्वेश्चन में पूछा क्या है उसने? क्वेश्चन में स्टेटमेंट हमको दिया है two resistances R1 R2 provides series to parallel equivalent as n by 1। हमने ये इक्वेशन लिख ली। सीरीज इक्विवेलेंट मतलब क्या? R1 plus R2। Parallel equivalent मतलब क्या? R1 R2 upon R1 plus R2। ये ऊपर चला जाएगा तो हो गया R1 plus R2 का whole square divided by R1 R2 is equal to how much? N by 1। अगर हम स्क्वायर रूट को, अगर हम स्क्वायर को कैंसिल करना चाहें तो पूरी, पूरी इक्वेशन का स्क्वायर रूट लेना चाहिए। यहाँ पे हमने स्क्वायर रूट ले लिया तो ये स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया? R1 plus R2, और नीचे क्या आ गया? Under root R one R two, और ये एन का हो गया अंडर रूट एन। ठीक है, R1 को क्या मैं अंडर रूट R1 का स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूँ, और R2 क्या, को क्या मैं अंडर रूट R2 का स्क्वायर ऐसे लिख सकता हूँ, divided by under root R one R two को under root R one into under root R two ऐसे लिख सकता हूँ, is equal to N by one. यहाँ तक ठीक है। Okay, so next denominator common था, बांट के दे दिया। यहाँ से एक R one under root R one, एक अंडर रूट R one cancel होता है, एक under root R two under root R two cancel होता है, क्या बच गया? Under root R one by R two plus under root R two by R one is equal to under root N. So option D यहाँ करेक्ट होना चाहिए। जी, उसमें थोड़े प्रॉब्लम हो जाएँगे, जैसे हम करना चाहते हैं उस हिसाब से इक्वेशन नहीं आएँगी। दूसरा, अगर आप यहाँ देखें तो ठीक है, शायद हम ऐसा करके देखें, क्योंकि बाद में ना चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो जाएँगी। मैं थोड़ा रफ कैलकुलेशन करके देखता हूँ। सो कितना हो जाएगा? R one square plus R two square plus two R one R two divided by R one R two is equal to N. So कितना हो गया? R one by R two plus R two by R one plus two is equal to N. Problem यह है कि एन कहीं भी नहीं है, ये एन कहीं भी नहीं है ना, तो आप ऐसा सॉल्व कर सकते हैं, मतलब एक क्वेश्चन आप कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, जिंदगी गुजारने के कई तरीके।